नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से channel Techby SP. Finally इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। बिहार के संविदा कर्मियों के नियमितीकरण को लेकर के बहुत बड़ा फैसला आ चुका है बिहार सरकार के द्वारा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, बिहार के संविदा कर्मियों से जितनी भी अपडेट आएंगी सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि 25 तारीख तक जो है बिहार के संविदा कर्मियों का नियमितीकरण आदेश जारी होने वाला है। फाइनली आप लोगों को पेपर की कटिंग में भी देखने को मिल गया होगा। प्यारे साथियों, किसी भी प्रकार का एडिटिंग नहीं है, आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कि 26 को लगेगी मुहर। तो जी हाँ, बिहार के संविदा कर्मियों के नियमितीकरण पे जो है 26 जुलाई को मुहर लगेगी। अब बिल्कुल भी आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस आप सभी को धैर्य बना करके अब रहना है। अब आप लोगों के नियमितीकरण को कोई रोक नहीं सकता है, बिहार सरकार ने पूर्ण रूप से मन बना लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे बिहार के 5 लाख से अधिक संविदा कर्मी को नियमित कर्मचारी की तर्ज पर नीतीश सरकार सुविधा देनी चाहती है। इसे लेकर वर्ष 2015 में गठित उच्च समिति अपनी पूरी रिपोर्ट तैयार कर चुकी है। 26 जुलाई को अनियमित बैठक होगी। यहाँ पर आप लोगों को साफ साफ देखने को मिला है कि 26 जुलाई को अनियमित बैठक होगी। इसके बाद सचिव को सीमित अपनी रिपोर्ट साझा करेगी। तो प्यारे साथियों, आप लोग देख रहे हैं सभी संविदा कर्मियों के नियमितीकरण पे जो है 26 जुलाई को एक बैठक होगी। उस बैठक में, कैबिनेट की बैठक में जो है प्यारे साथियों, आप सभी के नियमितीकरण पे मुहर लगेगी। ये दावे के साथ मैं कहता हूं, नीतीश कुमार जी ने बार बार मीडिया के जरिए खुलासा किया है कि बिहार के संविदा कर्मियों को बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही घबराने की ज़रूरत है। बिहार सरकार अब आप सभी को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने जा रही है। यहाँ पर आप देखेंगे इस मिलेंगी सुविधाएं। 60 साल की उम्र तक पक्की नौकरी होगी, यानी जब 60 साल की उम्र तक आपको पक्की नौकरी होगी। मेडिकल की सुविधा दी जाएगी, यात्रा और घर का भत्ता दिया जाएगा, यानी जो मैं कहता हूं आप लोगों को डीए और एचआरए दिया जाएगा, टीए डीए प्लस एचआरए, तो ये सारी सुविधाएं दी जाएंगी। टीए की बात कर ली जा रही है दोस्तों, यात्रा और घर एचआरए की बात कर ली जाए तो ये इस भी भत्ता मिलेगा। बेसिक सैलरी के हिसाब से महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा और आपके सैलरी के हिसाब से जो है आप सभी संविदा कर्मचारी को जो है डीए भी दिया जाएगा। और डीए कितना दिया जाएगा दोस्तों, जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा था कि 35% का डीए जो है बिहार सरकार आप सभी को देगी और ईपीएफ खाते में पैसे जमा किए जाएंगे। ये सारी सुविधाएं जो सरकारी कर्मचारी को मिलती है वह सारी सुविधाएं आप संविदा कर्मचारी को मिलेगी और सरकारी कर्मचारी का दर्जा पा जाएंगे। और जितने भी भाइयों का अनुभव 9 साल का हो चुका है तो उनको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं। अपनी तरफ से पूरा डॉक्यूमेंट वगैरह बना करके रेडी रखेंगे। आप लोग बहुत जल्द सरकारी कर्मचारी का दर्जा पाने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएगा दोस्तों। जैसे ही कोई new update आएगी मैं फिर आऊँगा आप लोगों के बीच में वीडियो लेकर के। तब तक के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करिए दबा करके। प्यारे साथियों, पक्की न्यूज़ है, किसी प्रकार का फेक न्यूज़ नहीं है।